Hello everyone and welcome to educaptain. So यार 2024 के अंदर अगर आप English as a language CUET के अंदर देने वाले हो, ये वीडियो आप लोगों के लिए ब्रह्मास्त्र जो है वो साबित होने वाली है। इस वीडियो के अंदर प्रॉपर पूरा सिलेबस क्या है, कैसे आपको चलना है, हाफ ईयरली आप लोगों के आ चुके हैं, इन दिनों हाफ ईयरली आप दे भी रहे हो, चीज़ों को कैसे मैनेज करना है, आगे इंग्लिश लैंग्वेज को कैसे मैनेज करना है। पंद्रह मिनट ध्यान रखना, पंद्रह से बीस मिनट आपको डेली जो है इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर देना है, इससे ज़्यादा आपको देना नहीं पड़ेगा। और 200 में से 200 निकालोगे, पूरी 100 परसेंटाइल निकालोगे। पिछले साल 300 से ज़्यादा ऐसे बच्चे हैं जिनके 200 में से 200 नंबर मैंने दिलाए हैं। इससे और पीछे साल चले जाओगे तो ऑल इंडिया रैंक वन जो रिजल्ट है वो educaptain के स्टूडेंट ने दिया था। इससे पिछले साल भी अगर मैं बात करूं 21 बच्चे एसआरसीसी के अंदर पहुंचाए, हिंदू हंसराज ऑलमोस्ट 600 बच्चे दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर मैंने भाई पहुंचा दिए। प्रॉपर पूरी रणनीति देने वाला हूं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। 2023 के अंदर कैसे पासा पलटा था, कैसे educaptain के स्टूडेंट्स जो है वो बहुत स्मार्टली निकल गए थे और सारे जो लोग पहले इस कोर्स को क्रिटिसाइज कर रहे थे वो बाद में बड़ी वाहवाही देकर गए हैं। देखना मेरे भाई, सबसे पहले अगर मैं पूरे सिलेबस, पूरे रोड मैप की अगर मैं बात करता हूँ ना, तो यहाँ पे हमारी इंग्लिश लैंग्वेज तीन पार्ट में डिवाइडेड है। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अपना एक पेन और पेपर लेके बैठ जाना, क्योंकि इसके बाद आपको कभी रणनीति बनाने की जरूरत पड़ेगी नहीं। मैं पता है क्यों कह रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि इस कोर्स को ना पिछले साल बहुत से जो है हमारे कॉम्पिटिटर्स ने बोला था कि अरे भूपेंद्र सर तो आपको भर भर के ग्रामर पढ़ाते हैं, CUET वो नहीं पूछने वाला, CUET के अंदर वो नहीं आने वाला। लेकिन उन्हें ये पता नहीं है कि भूपेंद्र सर जो है ना जब प्रॉपर एनालिसिस करते हैं तो जो आपका पेपर कंडक्ट करा रहे हैं उनके पूर्वज कौन रहे हैं वो तक भी निकाल के पढ़ाई करवाते हैं। तो मेरे भाई ये जो रणनीति देने वाला हूं ना, मजा आ जाएगा आपको। सबसे पहले ग्रामर, वोकैबुलरी और आपका अंडरस्टैंडिंग, आपका इंग्लिश वर्बल एबिलिटी, आपका इंग्लिश लैंग्वेज इन तीन हिस्सों के अंदर बटा हुआ है। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सबसे पहले आप जो है अपनी ग्रामर खत्म करोगे, फिर आप अपनी वोकैब करोगे, फिर आप अपने अंडरस्टैंडिंग वाले पोर्शन पे आओगे। नहीं, ये बहुत खराब अप्रोच होगी और बहुत से बच्चे जो है यही अप्रोच फॉलो करते हैं। ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, आपको अटैक मारना है सबसे पहले इस वोकैबुलरी वाले फोल्डर पे। ये क्या है भाई, अभी हमारे पास लगभग लगभग जो है छह महीने में, मोटा मोटा मान के चलो छह महीने हमारे पास है। आपको कुछ नहीं करना, एक बुक आती है आपकी वर्ड पावर मेड इजी। कौन सी बुक है भाई? वर्ड पावर मेड इजी आपको उठा लेनी है। कितने की बुक है भाई? मात्र 100 से लेके 120 रुपए के बीच के अंदर ये बुक है। छोटी सी लाल कलर की बुक होगी आपकी, Norman Lewis word power made easy. मेरे भाई आज अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, डेली एक सेशन आप ले लेना, उसके अंदर टोटल 47 सेशन है। हो सकता है बीच के अंदर एक आधे दिन की आपकी छुट्टी हो जाए, मैक्सिमम 50 दिन कह रहा हूं मैं, 50 दिन के अंदर ये बुक अपनी निपटा लो, ये बुक अपनी खत्म कर लो। कैसे खत्म करोगे? आपको कुछ नहीं करना, डेली एक सेशन पढ़ना है और उन वोकैबुलरीज को जो है अपने रजिस्टर के अंदर नोट करके चलना है। मेरे भाई ऐसी बुक बता रहा हूं आप लोगों को, कहीं वोकैबुलरी के लिए और जगह भागना नहीं पड़ेगा आप लोगों के लिए। बाकी एक अगर आप चाहते हो कि यार बहुत ही मतलब मिनिमम प्राइस के अंदर, मैं अपनी टीम से भी डिस्कस कर रहा था, लगभग 500 से 1000 के बीच के अंदर अगर मैं इंग्लिश लैंग्वेज का एक कोर्स आप लोगों के लिए निकालता हूं तो क्या आप इंटरेस्टेड रहोगे उसको परचेज करने के लिए? क्या आप, क्योंकि उसके अंदर मैं पता है कैसे लेके चलूंगा, ऐसे लेके चलूंगा सीढ़ी दर सीढ़ी, आपको यहां से शुरू करवाऊंगा और आपका एग्जाम का लेवल, आपका एग्जाम का लेवल अगर यहां है ना तो आपको तैयारी यहां तक लेके चलूंगा मैं, ग्रामर को निचोड़ दूंगा। पर वो मैं कोर्स तभी लॉन्च करूंगा जब आप मुझे बताओगे कि नहीं आपको वो एक्चुअल में चाहिए भी चीज या नहीं है। क्योंकि देखो हमारा जो कोर्स है ना वो कंबाइंड है, आपको हो सकता है बहुत से बच्चों को इंग्लिश लैंग्वेज ही सिर्फ पढ़ना हो, तो उन बच्चों के लिए मैं कह रहा हूँ क्या मैं अलग से कोई सेपरेट कोर्स निकालूं या नहीं निकालूं। 500 से 1000 रुपए तक की रेंज रखेंगे, ज्यादा नहीं रखेंगे। तो आपको क्या करना है, वर्ड पावर मेड इजी का डेली 50 दिन के अंदर वो बुक खत्म कर लेनी है और मेरे कोर्स के अंदर जो है वो वर्ड पावर मेड इजी में प्रॉपर पूरी कराऊंगा, जड़ से कराऊंगा, खत्म करेंगे बिल्कुल, उसको उड़ाएंगे, ठीक है। उसके बाद सिनोनिम एंटोनिम पढ़ो, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पढ़ो, ईडियम एंड फ्रेजेस अपने पैरेलली पढ़ो। मतलब कि क्या हो गया, वो जो एक सेशन आप करोगे ना उसके अंदर आपको मैक्सिमम 15 मिनट लगने हैं, इससे ज्यादा नहीं लगने। अभी अगर आपके हाफ ईयरली चल रहे हैं या आपको लगता है कि सितंबर एंड में आते आते आप फ्री हो गए, बाहर में जाए बाकी सारी चीजें, आपको वर्ड पावर मेड इजी उठाने, बस डेली 15 मिनट का एक सेशन लगाना है, हो गया। जैसे ही हमारे एग्जाम्स खत्म होंगे उसके बाद क्या होगा, ये वर्ड पावर मेड इजी का 15 मिनट का सेशन तो जो है ये चलता रहेगा, ये चलता रहेगा, अपनी जगह रहेगा ये। हम उसके बाद अटैक करेंगे हमारे ग्रामर वाले पोर्शन पे। अगर आपको कोई टीचर ये कह रहा है कि CUET के अंदर ग्रामर नहीं आती तो उसे मेरी एक बार एनालिसिस दिखा देना। ये CUET 2023 के अंदर हर एक दिन के अंदर किस किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस बने हैं, ये मैंने पूरी चिट्ठी लिख दी, आप खुद देख लो। एडजेक्टिव से एडजेक्टिव क्लॉज पूछा हुआ है, एडवर्ब्स भर के आई हुई हैं, एडजेक्टिव से एरर स्पॉटिंग बने हुए हैं, टेंसेस से, प्रेपोजिशन से, verb, passive voice, spelling error, narration, और ग्रामर के नाम पे क्या लोगे। लास्ट ईयर ये टीचर सर पकड़ के बैठ गए थे कि अरे हमने तो हमारे बच्चों को ये कुछ कराया ही नहीं, और मैंने मेरे बच्चों को भर भर के कराया था। अगर कोई पिछले साल वाला बच्चा देखे ना इस वीडियो को तो यार कमेंट के अंदर बताना, क्योंकि उन्होंने दुआएँ दी थी बाद में कि भैया आपके ऊपर ही भरोसा था और आपका कंटेंट पड़ा है और आज हमें भटकना नहीं पड़ रहा है, आज हमारे पास सारी चीजें पहले ही तैयार हो रखी है, ठीक है। पैरा जंबल्स जो है आप लोगों के आए थे, वोकैबुलरी ये सब आपकी जो है वो आती है। ये शीट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर डलवा दूँगा, वहाँ से प्रॉपर एक्सेस लो। इसके अंदर इंग्लिश लैंग्वेज का तो डला ही हुआ है, आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जीटी भी दोगे ना वो भी डला हुआ है, आपका लॉजिकल रीजनिंग भी डला हुआ है, आपका जनरल अवेयरनेस भी डला हुआ है, आपका अकाउंटेंसी भी डला हुआ है, आपका इकोनॉमिक्स भी डला हुआ है। कहीं भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को। ये प्रॉपर निचोड़ है, बच्चों से बिठा बिठा के उनसे पूछ पूछ के शीट भरी है। इतनी मेहनत ऐसी नहीं करते, बच्चों के साथ रिजल्ट निकालते हैं तभी हमारे बच्चे ऑल इंडिया रैंक वन निकालते हैं, ठीक है। ग्रामर के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब्स। कोई कायदे का टीचर अगर होगा ना, आप लोगों को एडजेक्टिव ऐसे पढ़ाएगा आपके दिमाग के तार खोल देगा। मेरा कोई कोर्स का बच्चा जिसने एडवर्ब्स पढ़ लिया हो ना, कमेंट के अंदर बताना कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर है और किस लेवल पे मैंने पढ़ा रखा है इसको। उसके बाद आपको आर्टिकल्स पढ़ना है, preposition, tenses, conjunction, subject verb agreement, verb पढ़ना है, पैसिव वॉइस पढ़ना है, नरेशन पढ़ना है, parallelism, modifier, verb advance, question tag, modal auxiliary, उसके बाद लेटर फॉर्मेट्स। ये लेटर फॉर्मेट्स वाले जो चैप्टर्स हैं ये लास्ट ईयर CUET ने जो है वो पूछे थे, वो अब एडवांस से क्वेश्चंस बने थे, क्वेश्चन टैग से बने थे। अभी मेरे कोर्स के बच्चे अगर इसको कोई वीडियो को देख रहे हैं तो ये चार चैप्टर अभी नहीं डले हुए, अगले पंद्रह बीस दिन के अंदर ही चैप्टर जो आपके फोल्डर के अंदर रिफ्लेक्ट कर जाएँगे। तो इस तरीके से आप ग्रामर को, मतलब वोकैबुलरी को आप लेकर चल रहे हो, उसके साथ ग्रामर को आप पैरेलली लेके चल रहे हो, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या करना है कि भाई आपने नाउन पढ़ लिया, प्रोनाउन पढ़ लिया, एडजेक्टिव पढ़ लिया, एडवर्ब पढ़ लिया, चार चैप्टर पढ़ लिया। उसके बाद बीच में जो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अपना स्टार्ट कर देना। आज की डेट में एक बात आपको मैं बता दूँ कि अगर आपकी रीडिंग की आदत नहीं है, आप इंग्लिश के अंदर अच्छा कर ही नहीं पाओगे, वो बात आएगी ही नहीं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में वो बात आएगी ही नहीं। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आप नॉवल से स्टार्ट कीजिए, कोई भी अपने स्पेसिफिक जॉनरे की, क्योंकि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के अंदर कहीं से भी पैसिव जो है पैसेज आता है भाई, साइंस से आ जाए, आर्ट एंड लिटरेचर से आ जाए, फिलोसफी से आ जाए, कहीं से भी निकल के आ सकता है ना, आपको थोड़ी ना पता है। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट जॉनरा जो है वो पढ़ना ही पड़ेगा। स्टार्ट करो अपने फेवरेट जॉनरा से। हो सकता है किसी बच्चे को साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो है पैसेजेस पढ़ने में बहुत मजा आता है, किसी को फिलोसफी पढ़ने में बहुत मजा आता है, वहाँ से स्टार्ट करो, अपनी आदत बनाओ, क्योंकि आदत नहीं बनी तो मजा नहीं आएगा। देन उसके बाद एक कड़वा सच पे अपनी जहाँ पे भी लिख रहे हो ना वहाँ पे ये लिखना कड़वा सच। कड़वा सच पता है क्या है? कड़वा सच है न्यूज़पेपर। आप चाहे लाख नॉवेल्स पढ़ लो, आपको अगर अच्छा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करना है कम समय के अंदर मैक्सिमम आउटपुट चाहिए तो आपको एक स्टेज पर न्यूज़पेपर पे आना ही पड़ेगा। और वो न्यूज़पेपर कौन कौन से हो सकते हैं? वो आपका हिंदू भी हो सकता है, वो आपका इंडियन एक्सप्रेस भी हो सकता है। मैं आपको कहूँगा कि पहले आप इंडियन एक्सप्रेस से स्टार्ट करना। हिंदू अगर समझ में नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, निन्यानवे परसेंट बच्चों को समझ में नहीं भी आता तो इसमें अपने आप को जज मत करना। इंडियन एक्सप्रेस से जो है वो अपना स्टार्ट करना है और इंडियन एक्सप्रेस भी पढ़ोगे तब भी बेड़ा पार हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। न्यूज़पेपर पढ़ो, उसके अंदर पढ़ना क्या है, उसके अंदर एडिटोरियल पढ़ना है खाली हमें, क्योंकि उस एडिटोरियल के अंदर आपको बहुत से जॉनरे मिलेंगे, हर दिन अलग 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 जॉनरे मिलेंगे। नॉवेल्स के अंदर हमारी एक बस जो है वो थोड़ा सा ड्रॉबैक रहता है कि हम एक ही जॉनरे के अंदर चलते रहते हैं, तो अपना एडिटोरियल पढ़ना शुरू करना है। वोकैबुलरी ऐसे चल रही है, रीडिंग आपकी जो है डेली चल रही है, ग्रामर आपकी पैरेलली चल रही हो, उसके बाद अपने पैरा जंबल्स पे आ जाना। और अगर कोई आईपी मैट के लिए बच्चा प्रिपेयर करता है तो उसको जो है टीटा के क्वेश्चंस प्रिपेयर करने पड़ता है। टीटा वाले क्वेश्चंस क्या है, जैसे कि मान लो आपको पी क्यू आर एस दे दिया, ठीक है, पी क्यू आर एस दे दिया, ऐसे चार सेंटेंसेस दे दिए, ठीक है, उसके नीचे ऑप्शंस होते हैं ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी और ये डी, ठीक है, उसके हो सकता है आपका पी क्यू आर एस ये फॉर्मेट हो, क्यू आर पी एस ये फॉर्मेट हो, एस क्यू पी आर ये फॉर्मेट हो, इस तरीके से होते हैं। टीटा वाले क्वेश्चंस के अंदर ये ऑप्शंस हमारे पास नहीं होते, तो आईपी मैट इंदौर के लिए जो बच्चा प्रिपेयर करता है उसको टीटा वाले क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं, बाकी को नहीं करने। एनालॉजी आपको करना है, सिलॉग आपको करना है, क्रिटिकल थिंकिंग आपको C U E T point of view से नहीं करनी है, ठीक है, C U E T point of view से आपको क्रिटिकल थिंकिंग नहीं करनी है। सिलॉग में करने के लिए क्यों कह रहा हूँ, देखो सिलॉग जो है आपका एल आर का टॉपिक होता है, आपका जनरल टेस्ट के अंदर जो है एल आर के अंदर वो पूछता है। तो अगर आप अगर आपको लॉजिकल रीजनिंग करनी है, हालांकि ये वर्बल रीजनिंग का पार्ट होता है, इसको वर्बल रीजनिंग कहा जाता है, इसलिए मैं अपने बच्चों को जो है इंग्लिश के साथ ही मैं पढ़ाता हूँ। तो अगर आप लॉजिकल रीजनिंग के देना चाहोगे तो वहाँ पे सी यू ई टी के अंदर ही यहाँ पे पूछेगा, नहीं तो बाकी आपका रोहतक हो गया, इनमें तो ये आपका मैक्सिमम एंट्रेंसेस के अंदर आपके वर्बल वाले सेक्शन के अंदर भी आ जाता है। तो ये प्रॉपर पूरा सिलेबस है, प्रॉपर पूरी रणनीति मैंने आपको बता दी कैसे स्मार्टली ग्रामर को, कैसे स्मार्टली पूरे इंग्लिश लैंग्वेज को जो है आप लोगों को अप्रोच करना है। ये बातें ना, ये बातें कोई बताने वाला नहीं है आप लोगों को। डेली आ जाएंगे, आज आर्टिकल का ये पढ़ लो, आज नाउन का ये पढ़ लो, आज ये पढ़ लो, नहीं मेरे भाई, पूरा चिट्ठा ये जो सिलेबस है ना, जो भी कॉपी अपनी बना रहे हो उस कॉपी के फ्रंट पेज पे ये पूरा चिट्ठा पहले लिख लेना, देख लेना कि क्या है। और ये जो मैं आपको आप, आपका जो बैच बता रहा हूँ ना, इस बैच के अंदर आपको डाउट सपोर्ट भी दूंगा, इस बैच के अंदर आपको प्रॉपर मॉक टेस्ट भी दूंगा, वीडियो लेक्चर्स भी दूंगा, लाइव क्लासेस भी दूंगा। तो जाते जाते फिर कह रहा हूँ, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना अगर आपको वो बैच चाहिए होगा, तभी मैं ऑन डिमांड जो है वो लॉन्च करूंगा। क्योंकि जब हम अलग से एक कोर्स बनाते हैं जिसके अंदर बाकी के सब्जेक्ट्स नहीं है तो हमारी सर्वर की भी कॉस्टिंग आती है मेरे भाई, वो सारी कॉस्ट जो है वो देखनी पड़ेगी। और मैं चाहता ही नहीं हूँ कि मैं महंगा कोर्स जो है वो निकालूं, 500 से 1000 के रेंज के बीच में जो है मैं रखूंगा। सो मेरे भाई I hope आपको क्लैरिटी जो है वो मिली होगी। जो भी आपका डाउट होता है, ए आर डबल ई, देखो बात ध्यान से सुनना, ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल बता रहा हूँ, A R double E B B H U P I I ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पर्सनली भी कनेक्ट हो सकते हो, बाकी कमेंट सेक्शन के अंदर भी अपना डाउट पूछ सकते हो। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care.